रूस में यूकरेन के खिलाव जंग में जबरन धकेले जाने का दावा करने वाले भारतियों के परिवारों का दर्द छलक पड़ा क्योंकि जंग के बीच फसे उन लोगों ने एक वीडियो जारी कर मदद की मांग की और उस वीडियो में जो साथ लोग दिखे उन लोगों ने बताया कि वो नौकरी के लिए रूस गए थे लेकिन उन्हें जबरन यूकरेन के खिलाव लड़ाई में भेज दिया गया इस वीडियो में हर्याना के करनाल का रहने वाला हर्ष नाम का लड़का भी मौझूद रहा हर्ष के परिवार ने बताया कि वो रूस घुमने के लिए गया था लेकिन वहाँ 15 दिन की ट्रेनी के बाद उसे रूस की सेना में शामिल कर जंग में उतार दिया गया वीडियो में हर्ष को देखने के बाद उसके परिवार का रो रो कर बुरा हाल हो गया विदेश मंत्री एस जैशंकर ने बरोसा दिया कि रूस में फसे सभी भारतियों को वापस भारत लाने की तैयारी पूरी कर ली गई उतर बेकिंग न्यूज आ रही है सीबी आई ने नौकरियों के आड़ में रूस और युक्रेन की जंग में भेजने के नाम पर चलाय जा रहा है एक बड़े नेटवर्क का परदाफाश कर दिया इस मामले में सीबी आई के चापे साथ शहरों के दस से जादा जगों पर चल रहे हैं इन शहरों में दिल्ली, मुंबई, अंबाला और चंडीगड जैसे शहर शामिल हैं सीबी आई ने मानव तसकरी के इस मामले में कई लोगों पर मामला भी दर्च किया है इसके साथ ही 50 लाग से ज़्यादा रुपए कई दस्तावेज, लैप्टॉप और मुबाइल फोन भी जब किये गए हैं खबर के मताबिक पूश्टाच के लिए कुछ संदिग्दों को भी रास्त में लिया गया है इनके साथ ही ऐसा 35 लोगों की पहचान कर ली गई है जिनें नौकरी के नाम पर जंग लड़ने के लिए भेजा गया उंप्रकाश दिवारी हमार साथ जुड़ने है उंप्रकाश क्या क्या हो रहा है इसमें क्या पता चला है बिल्कुल किशोर मैं आपको बता दूँ वेल सुचनाओं के बाद सीवी आई ने स्वामले में चैवाज मार्ट गोयार 24 को यानि कल माना उव तसकरी समीथ अने कपराद धाराओं के तहर मुगर्दमा दर्श किया था और इसमामले में चैवार 25 से लोगा पता चला है इन्हें कशक नौपी जिनाने के नाम पर इस वार जो ने भीजा गया था फिलान सीवी आई को नेक दस्तावीज मिलें हैं चैप पिमारी का दौर अभी भी जारी है शूप शुक्रिया हो भी आपका शुक्रिया हो बप्रिया होग् स्र एपभिया होग्स धुक्रिया था डिलागी कदसक्रओिध